सभी का मार्ग दर्शिन करे नमस्कार देश के रेल मंत्री स्री अश्विनी वैश्णव जी कारकम्में देश के कौने कौने से जुड़े केंत्रियम मंत्री मंडल के अन्य सदस्य विभिन्न राज्यों के गवर्नर मुख्य मंत्री गण राज्यम मंत्री मंडल के मंत्री स्री सांसद गण विधाय गण अन्य सभी महानुभाव और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों दिख्सित होने के लक्ष की तरफ कदम बड़ा रहा भारत अपने अमरित काल के प्रारंब में है नई उर्जा है नई प्रेरणा है नई संकल्प है इसी आलोक में आज भारतियर रेल के इत्यास में भी एक नए अध्याय की शुरुवात हो रही है भारत के करीब तेरा सो प्रमूख रेल्वे स्टेशन अब अमरित भारत रेल्वे स्टेशन के तौर पर विक्सित किये जाएंगे नवनिर्मान पर करीब इसका लाप देश के लगभग सभी राज्यों को मिलेगा जैसे यूपी में इसके लिए करीब साड़े चार हजार करोड रुपे के खर्ट से 55 अमरित स्टेशन को विक्सित किया जाएगा राजस्तान के भी 55 रेल्वे स्टेशन अम्रित भार स्टेशन बनेंगे एमपी में एक हजार करोड रुपे के खर्ट से 34 स्टेशन का काया कल्प होने वाला है महाराष्ट में 44 स्टेशन के विकास के लिए डेड़ हजार करोड रुपे से जादा खर्ट होंगे तमिल नाडू करनाटका और किरला के भी प्रमूख स्टेशन को अम्रित भार स्टेशन के रुप में विक्सित किया जाएगा मैं अम्रित काल के प्रार्म में इस अइतिहासिक अभ्यान के लिए रेल मंत्राले की सराना करता हूँ और सभी देशवाच्यों को बधाई देता हूँ साथियों आज पूरी दुनिया की द्रश्टी भारत पर है वैश्विक स्तर पर भारत की साख बड़ी है भारत को लेकर दुनिया का रवया बड़ला है और इसकी दो प्रमुख बाते हैं दो मुख्य बज़े हैं पहली आप देशवाची भारत के लोगों ने करीब करीब तीन दसक बाद तीस साल बाद देश में पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई वो पहली वज़े और दूसरी वज़े हैं पूर्ण बहुमत की सरकार उसी स्पष्टता के साथ जनता जनारदन की उनकी भावना का आदर करते हुए बड़े बड़े निर्णे लिए चुनवतियों के स्थाई समाधान के लिए अवीरत काम किया आज भारतिये रेल्वे भी इसका प्रतीक बन चुकी है बीते वर्षों में रेल्वे में ही जितना काम हुआ है उसके आंकडे उसकी जानकारी हर किसी को प्रसंद भी करती हैं हरान भी कर देती हैं जैसे दुनिया में साउथ आफ्रिका युक्रेन पोलेंड यूके और स्वीडन जैसे देशों हैं जितना रेल नेटवर्ग है उससे जादा रेल ट्रेक हमारे देश में इन नव वर्षों में बिचाए गए हैं अब कलपना करिए स्केल साउथ कोरिया न्यूजिलेंड और आस्ट्रेलिया जैसे देशों का जितना रेल नेटवर्ग है उससे जादा ट्रेक भारत ने अकेले पिछले साल बनाए हैं एक साल में भारत में आज आधूनीक ट्रेनों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है आज देश का लक्ष है कि रेल्वे की यात्रा हार यात्रि के लिए हार नागरिक के लिए सुलब भी हो और सुखद भी हो अब ट्रेन से लेकर स्टेशन तक आपको एक बहतर एक उमदा से उमदा एक्सपरिस देने का प्रयास है प्लेटफर्म्स पर बैठने के लिए बहतर सीटें लग रही हैं अच्छे वेटिंग रूम बनाए जा रहे हैं आजदेश के हजारों रेल्वे स्टेशनों पर मुप्त भाई भाई की सुविदा है हमने देखा है इस मुप्त इंटरनेट का कितने ही युवां उन्हें लाब उठाया है पड़ाई करके वो अब बहुत कुछ अपने जीवन में सिद्धियां प्राप्त कर चुके हैं साथ क्यों यह इतनी बड़ी सिद्धियां है जिस प्रकार से रेल्वे में काम हुआ है किसी भी प्रीएम का मन कर जाएगा कि इनका जिक्र पंद्रा अगस को लाल किले से करें और जब पंद्रा अगस सामने है तो मन बहुत ही लालाईथ होता है कि उसी दिन इसकी चर्चा करू लेकिन आज ये इतना विराट आयोजन हो रहा है देश के कोने कोने से लोग जुड़े हैं इसलिए मैं अभी ही इस बात पर इतने विस्तार से चर्चा कर रहा हूँ साथियों रेल्वे को हमारे देश की लाइफ लाइफ लाइन कहा जाता है लेकिन इसके साथ ही हमारे शहरों की पहचान भी शहर के रेल्वे स्टेशन से जुड़ी होती है समय के साथ ये रेल्वे स्टेशन अब हार्ट अब दे सीटी बन गए है सहर की सारी प्रमुगतिवीधियां रेल्वे स्टेशनों के आसपाची होती है इसलिए आज बहुत आवशक है कि हमारे रेल्वे स्टेशनों को नए आदोलिक स्वरूप में ढाला जाए रेल्वे की जगह का अप्टीमम उटिलाइजेशन किया जाए साथियों जब देश में इतने सारे नए आदोलिक स्टेशन बनेंगे तो उससे विकास को लेकर एक नया माहोल भी बनेगा देशी विदेशी कोई भी परियटक जब ट्रेन से इन आदोलिक स्टेशनों पर पहुँचेगा तो राज्य की आपके शहर की पहली तस्वीर उसे जरूर प्रभावित करेगी वो यादगार बन जाती है आदोलिक सेवाओं के कारण परियटन को बढ़ावा मिलेगा स्टेशन के आसपास अच्छी व्यवस्थाएं होने से आर्थी गतिविध्यों को भी बढ़ावा मिलेगा सरकार ने स्टेशनों को शहर और राज्यों की पहचान से जोडने के लिए वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट योजना भी शुरू की है इससे पूरे इलाके के लोगों को कामगारों और कारिगरों को फाइदा होगा साथ ही जीले की ब्रांडिंग भी होगी साथियों आजादी के अमरित काल में देश ने अपनी विरासत पर गर्व का भी संकल्प लिया है ये अमरित रेल्वे स्टेशन उसके भी प्रतिक बनेंगे हमें गर्व से भर देंगे इन स्टेशन में देश की संस्कृती और स्थानी विरासत की जलग दिखेगी जैसे जैपूर रेल्वे स्टेशन में हवा महल आमेर फोर्ट जैसी राजस्तान की दरों की जलग होगी जम्मु कश्मीर का जम्मु तवी रेल्वे स्टेशन प्रसिद्ध रगुनाद मंदिर से प्रेरित होगा नागालेंड के दिमापूर स्टेशन पर वहां की 16 जन जात्यों की लोकल वास्तुकला दिखाई देगी हर अमुर्ट स्टेशन शहर की आधूनिक आकांख्षाओं और प्राचिन विरासत का प्रतीक बनेगा देश के विबिन अइतियासिक स्थलों और तिर्थ स्थानों को जोडने के लिए इन दिनों देश में एक भारत गवरव यात्रा ट्रेंड भारत गवरव ट्रिश ट्रेंड भी चले रही है शायद आपके ध्यान में आया होगा उसको भी मजबूती दी जा रही है साथियों किसी भी व्यवस्ता को ट्रांस्फर्म करने के लिए जरूरी होता है कि हम उसके पोटेंशल को पहचाने भारतिये रेल में तो ग्रोथ को रप्तार देने का अपार पोटेंशल है इसी सोच के साथ बीते नव वर्षों में हमने रेल्वे में रिकॉर्ड इंवेस्ट्मेंट किया है इस साल के रेल्वे को ढाई लाग करोड रुपिय से जादा का बजट दिया गया है ये बजट दो हजार चौदा की तुलना में पांच गुना जादा है आज एक होलिस्टिक सोच के साथ रेल्वे के समग्र विकास के लिए काम हो रहा है इन नव वर्षों में लोकोमोटिव्स उत्पादन में भी नव गुना की वृद्दी हुई है आज देश में पहले की अपेक्षा तेरा गुना जादा एच एल बी कोच बन रहे हैं साथियों नौर्थ इस्ट में रेल्वे के विस्तार को भी हमारी सरकार ने तात्विक्ता दी हैं रेल्वे लाइनों का दोहरी करण हो गेज परिवर्तन हो इलेक्ट्रिफिकेशन हो नए रूट्स का निर्मान हो इस पर तेजी से काम किया जा रहा है जल्द ही पुर्वोत तरके सभी राज्यों की राजधानिया रेल्वे नेटकवर्ट से जूर जाएगी नागा लेंड में सो साल बाद दूसरा रेल्वे स्टेशन बना है नौर्थ इस्ट में नई रेल लाइनों की कमिशनिंग भी पहले के मुकामले तीन गुना जादा हो रही है साथियों पिछले नाव वर्षों में बाईसो किलोमेटर डेडिकेटेड ट्रेड कोरिडोर भी बनाए गए हैं इसकी वज़े से माल गाड़ियों के ट्रेवल टाइम में काफी कमी आई है दिल्ली NCR से वेस्टन पोर्ट तक चाए गुजरात के समुद्री तर्ट हो या महराष्टर का समुद्री तर्ट हो पहले से जो सामान ट्रेन से पहुचाने में एवरेज आउसापन 72 गंटे लगते थे आज वही लगेज वही सामान वही गूट 24 गंटे में पहुच जाता है ऐसे ही दूसरे रूट्स पर भी टाइम में 40 प्रतिशत की कमी आई है तैबल टाइम में कमी आने का मतलब है कि माल गाड़ियों की गती बड़ी है और सामान भी अब जादा तेजी से पहुच रहा है इसका बड़ा लाब हमारे उद्दमियों कारोबारियों और खास करके हमारे किसान भाई बहनों को हो रहा है हमारी फल सब्जियां अब जादा तेजी से देश के एक कौने से दूसरे कौने तक जा रही है जब देश में इस तरह का टांस्पोर्टेशन तेज होगा तो उतनी ही तेजी से भारत के जो उत्पाद है हमारे छोटे मोटे कारीगर हमारे लगुद्द्योग जो कुछ भी उत्पादन करते हैं वो सामान विश्व बाजार में भी तेजी से पहुँचेगा साथियों आप सभी ने देखा है कि पहले रेलवे ओवर बिज का कम होने के काराण कितनी दिक्कतें आती थी 2014 से पहले देश में 6,000 से भी कम रेलवे ओवर बिज और अंडर बिज थे आज ओवर बिज और अंडर बिज की ये संख्या 10,000 से ज़्यादा हो गई है देश में बड़ी लाइन पर मानव रहित क्रॉसिंग की संख्या भी सुन्ने हो चुकी है रेलवे और रेलवे प्रेट्फॉर्म पर यात्री सुविधाओं के निर्माण में आज बुजुर्गों की दिव्यांग जनों की जरूरतों का विशेश ध्यान रखा जा रहा है साथियों हमारा जोर भारतिय रेलवे को आंधुनिक बनाने के साथ ही परियावरण फ्रेंडली बनाने पर भी है बहुत जल्द भारत के शत प्रतिशत रेल ट्रेक्स इलेक्ट्रिफाइड होने जा रहे हैं यानि कुछी वर्षों में भारत की सारी ट्रेने सिर्फ बिजली से चला करेगी इससे परियावरण की कितनी बड़ी मदध होगी आप अंदाजा लगा सकते हैं नव वर्षों में सोलर पैनल से बिजली बनाने वाले रेलवे स्टेशनों की संख्या भी बारा सो से जादा हो गई है लक्ष यही है कि आने वाले समय में सभी स्टेशन ग्रीन एनरजी बनाएं हमारी ट्रेनों के करीब करीब सत्तर हजार डिबे सत्तर हजार कोचीज में एलीडी लाइस लगाई जा चुकी है त्रेनों में बायो टॉइलेट्स की संख्या भी कि दो हजार चौदा के मुकालेब 28 गुना जादा हो गई है यह जितने अमृत स्टेशन बनेंगे यह भी ग्रीन बिल्डिंज के मानकों को पुरा करेंगे 2030 तक भारत एक ऐसा देश होगा जिसकी रेलवे नेट जीरो एमिशन पर चलेगी साथियों रेल ने दसकों से हमें अपनों से मिलने का बहुत बड़ा अभियान चलाया है काम किया है एक प्रकारते देश को जोड़ने का भी काम किया है अब यह हमारी जिम्मेदारी है कि हम रेल को एक बहतर पहचान और आधुनिक बविश्चत से जोड़े और रेल की रक्षा व्यवस्थाओं की रक्षा सुविदाओं की रक्षा स्वच्चता की रक्षा एक नागरी के नाते उस कर्तव्य को हमें निभाना अमुरित काल अर्तवय काल भी है लेकिन साथ यो कुछ बाते जब हम देखते हैं तो मन को पीड़ा भी होती है भाग्य से हमारे देश में विपक्ष का एक धरा आज भी पूराने धरे पर चल रहा है वो आज भी खुद तो कुछ करेंगे नहीं और किसी को करने भी न देंगे न काम करेंगे न करने देंगे ये रवय पर अड़े हुए हैं देश ने आज की और बविश्य की जरूरत की चिंता करते हुए हैं संसद की आधुनिक इमारत बनवाई संसद देश के लोक तंतर की प्रतिक होती हैं उसमें पक्ष विपक्ष सबका प्रतिनित होता है लेकिन विपक्ष के इस घड़े ने इस दड़े ने विपक्ष के इस धड़े ने संसद की नई इमारत का भी विरोध किया हमने कर्तव्य पत का विकास किया तो उसका भी विरोध किया गया इन लोगों ने सब्तर साल तक देश के वीर सहीदों के लिए वार मेमोरियल तक नहीं बनाया जब हमने नेशनल वार मेमोरियल बनाया उसका निर्मार किया तो इसकी भी सरे आम आलोचरा करते हुआ को शरम नहीं आई सरदार वल्लबबाई पटेल का स्टेटी अब यूनिटी आज दुनिया की सबसे बड़ी बुर्ती है हर इंदुस्तानी को गर्व होता है और कुछ राजनितिक दल चुनाव के समय तो सरदार साब को याद कर लेते हैं लेकिन आज तक इनका एक भी बड़ा नेता स्टेट्ची अफ यूनिटी में जाकर के सरदार साब किस भव्य प्रतिमा के न दर्शन किये न उन्हें नमन किया है लेकिन साथियों हमने देश के विकास को इस सकारात्मग राजनिती से आगे बढ़ाने का फैसला किया है और इसलिए नकारात्मग राजनिती से उपर उट कर सकारात्मग राजनिती के रमार्क पर एक मिशन के रुप में हम चल रहे हैं किस राज में किसकी सरकार है कहां किसका वोट बैंक है इस सब से उपर उठकर हम पूरे देश में विकास को सर्वोच प्रात्पिकता दे रहे हैं सबका साथ सबका विकास ये धर्ती पर चरितार्थ करने के लिए जीजान से जूटे हैं साथियों पिछले वर्षों में रेलवे युवाओं को जोब देने का भी बहुत बड़ा जरिया बनी हैं करीब डेड़ लाख से जादा युवाओं को अकेले रेलवे में पक्की नोकरी मिली हैं इसी तरह इंफ्रास्टेक्टर पर लाखों करोड के निवेश से लाखों युवाओं को रोजगार मिल रहा है इस समय केंद्र सरकार दस लाख युवाओं को नोकरी देने का अभ्यान भी चला रही है रोजगार मेलों में लगातार युवाओं को नियुक्ति पत्र मिल रहे हैं ये बदलते भारत की वो तस्वीर है जिसमें विकास युवाओं को नए अवसर दे रहा है और युवाओं विकास को नए पंख लगा रहे हैं साथियों आज इस कारकम में बहुत सारे स्वतंतरता सेना भी हमें आशिरवाद देने के लिए उपस्तित है कई पत्म संवान प्राप्त महानुभाव भी इस कारकम की शोभा बड़ा रहे हैं हर भारतिय के लिए अगस महिना बहुत विशेश महिना होता है ये महिना कुरांती का महिना है, कृतग्यता का महिना है, कर्तव्य भावना का माँ है। कल साथ अगस को पुरा देश स्वदेशी आंदोलन को समर्पित नेशनल हैंडलूम डे मनाएगा। साथ अगस की ये तारीक हर भारतिय के लिए वोकल्प और लोकल होने के संकल्प को दोहराने का दिन है। कुछी दिनों बात गनेश चतूर्थी का पवित्र पर्व भी आने वाला है। हमें अभी से एको फ्रेंडली गनेश चतूर्थी की तरब जाना है। हम कोशिश करें कि गनपती बपा की प्रतिमाएं एको फ्रेंडली मटरियल्स की बनी हो। ये वर्ष हमारे स्थानिय कारीगरों, हमारे हस्तसिल्पियों और हमारे छोटे उद्यमियों के बनाए उत्पादों को खरीदने की प्रेंडना देता है। साथ की हो। साथ तारीख के एक दिन बात नव अगस्त आ रही है। नव अगस्त वो तारीख है जब एतिहासिक क्वीट इंडिया मूवमेंट की शुरुवात हुई थे। मात्मा गांती ने मंत्र दिया था और क्वीट इंडिया मूवमेंट ने स्वतंत्रता की तरफ भारत के कदमों में नई उर्जा पैदा कर दी थी। इसी से प्रेणित होकर आज पुरा देश हर बुराई के लिए कह रहा है पीट इंडिया। चारों तरफ एकी गुंज है करप्षन क्वीट इंडिया यानी ब्रस्टाचार इंडिया छोडो। डाइनेस्टी क्वीट इंडिया यानी परिवारवार इंडिया छोडो। अपीजमेंट क्वीट इंडिया यानी तुष्टी करण इंडिया छोडो। साथियों उसके बाद 15 अगस्त की पुर्वसंद्या 14 अगस्त का विभाजन विभीशिकास मरण दिवस्त जम्मा भारती के दो टुकड़े हो गए थे एक ऐसा दिन है जो हर भारती के आँखों को नम कर देता है ये उन अन्गनित लोगों को याद करने का दिन है जिनोंने भारत के बटवारे की बड़ी कीमत चुकाई ये उन परिवारों के प्रती एक जुड़ता को दिखाने का जिनोंने अपना सब कुछ खो दिया और फिर भी साहस के साथ मा भारती के लिए अपनी सद्धा को लेते हुए जीवन को पट्री पर लेने के लिए जूजते रहें आज ये अपने परिवार अपने देश के हित में देश के विकात में महत्वपन योगदान दे रहे हैं और साथियों 14 अगस्त विभाजन विविशिका दिवस मा भारती के टुकड़ों का वो दिन हमें भविश में मा भारती को एक रखने की जिम्मेवारी भी देता है अभी देश को किसी भी तरह से कोई नुक्षान न हो पाएं ये संकल्प करने का समय भी ये विभाजन विविशिका दिवस 14 अगस्त है साथियों देश के हर बच्चा भुजूर्ख सब कोई 15 अगस्त का इंतजार करता है और हमारा 15 अगस्त हमारा स्वतंत्रता दिवस हमारे तिरंगे और हमारे राष्ट की प्रगति की प्रती हमारी प्रतिबद्दता को दोहराने का समय है पिछले साल की तरह ही इस बार भी हमें हर गर तिरंगा फैराना है हर गर तिरंगा हर दिल तिरंगा हर मन तिरंगा हर मकसद तिरंगा हर सपना तिरंगा हर संकल्प तिरंगा मैं देख रहा हूं कि अनेक साथ ही आज कल सोचल मीडिया पर अपनी तिरंगे वाली डीपी अपडेट कर रहे हैं हर गर तिरंगा के उद्गोश के साथ फ्लैग मार्ट मी निकाल रहे हैं मैं आज सभी देशवास्यों से विशेश रुप्से युवाओं को हर गर तिरंगे इस आंदोलन से जुड़ने का और इसका प्रचार प्रथार करने का भी आगर करता हूँ साथ क्यों लंबे समय तक हमारे देश के लोग यही सोचते थे कि वो जो टैक्स चुका रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं है उन्हें लगता था कि उनकी मेहनत से कमाये हुए पैसेों को ब्रश्टाचार में उड़ा दिया जाएगा लेकिन हमारी सरकार ने इस धारना को बदल दिया आज लोगों को मैसूस होता है कि उनके पैसे का पाई पाई का उप्योग राष्ट के निर्मान में हो रहा है सुविदाएं बढ़ रही है इस अब लिविंग बढ़ रही है जो मुसीबतें आपको जिलनी पड़ी वो आपके बच्चों को जिलनी न पड़े उसके लिए दिन रात काम हो रहा है इसका परिणाम यह है कि टैश्ट भरने वाले लोगों की विकास के प्रती एक विश्वास बढ़ा आए और उसके कारण टैश्ट देने वालों की संख्या भी बढ़ रही है एक समय था जब देश में दो लाख रुपिये की इंकम पर टैश्ट लग जाता था आज यह मोदी की गारंटी देखिए आज साथ लाख रुपिये तक की इंकम पर कोई टैश्ट नहीं लगता इसके बावजूद देश में जमा होने वाली इंकम टैश्ट की रासी भी लगातार बढ़ रही है जो विकास के काम आ रही है इसका स्पर्ष्ट संदेश है कि देश में मद्यमबर का दाइरा लगातार बढ़ रहा है अभी पांच दिन पहले ही इंकम टैश्ट रिटन भरने की आखरी तारी गुजरी है इस साल हमने देखा है कि इंकम टैश्ट रिटन भरने वालों की संख्या सोला परसंट बड़ी है यह दिखाता है कि लोगों का देश की सरकार पर देश में हो रहे नवनिर्मान पर और विकास की कितनी जरूत है इस बात पर बरोसा कितना बड़ रहा है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह रेल्वे का काया कल्प हो रहा है मेट्रो का विस्तार हो रहा है लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह एक के बाद एक नए नए एक्सप्रेस में बनाये जा रहे हैं लोग आज देख रहे हैं कि देश में किस तरह तेजी से नए नए एरपोर्ट बनाये जा रहे हैं नए अस्पताल बनाये जा रहे हैं नए ने स्कूल बनाये जा रहे हैं जब लोग इस तरह का बड़लाव देखते हैं तो ये एहसास और मजबूत होता है कि उनके पैसे से नए भारत का निर्मान हो रहा है आपके बच्चों के उजवल भविश्य की गारंटी इन सब कामों में गारंटी है हमें इस विश्वास को दिनों दिन और मजबूत करना है और भाई बहनों ये जो 508 रेल्वे स्टेशनों का आदुनिकन हुआ है ने ये भी उसी दिशा में उठाया गया कदम है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ अम्रिद भारत स्टेशन्स भारतिय रेल के इस काया कल्प को एक नई उचाई देंगे आओ इस कांती के महने में हम सभी हिंदुस्तानी नए संकल्पों के साथ 2047 में जब देश आजादी के 100 साल मनाएगा बारत को विश्वाद बनाने के लिए एक नागरिक के नाते मेरी जो भी जिम्मेवारी है उसको अवश्य पूर्ण करूंगा इस संकल्पों के साथ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत शुक्तामनाएग ABP माजा उगडा डोले बगा नीट